नमस्कार दोस्तों, इतिहास को कवर कर रहे थे हम और उसी सिलसिले में प्राचीन इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों को one लाइनर के माध्यम से हम कवर कर लेते हैं, जो हमेशा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं। हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख नगर थे। हड़प्पा नामक पूरा स्थल सर्वप्रथम ज्ञात होने के कारण इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता का लोथल नामक पूरा स्थल गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर है। लोथन, लोथल के पत्तन या बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। यानी लोथल से जो महत्वपूर्ण है कहाँ पर है तो गुजरात के अहमदाबाद जिले में किस नदी के तट पर है तो भोगवा नदी के तट पर। और पत्तन या बंदरगाह के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं तो लोथल से ही मिले हैं। चन्हूदड़ो एकमात्र पूरा स्थल है जहाँ से वक्राकार ईंटें प्राप्त हुई हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरों पर सर्वाधिक अंकन एक श्रृंगी पशु का है, उसके बाद कुबड़ वाले बैल का है। सर्वप्रथम मानव द्वारा तांबा धातु का प्रयोग किया गया था। मिस्र की सभ्यता का विकास नील नदी की घाटी में हुआ। मिस्र को नील नदी का उपहार या वरदान भी कहा जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मुख्यतः मातृदेवी एवं पशुपति शिव की पूजा करते थे। प्रमुख धातु और प्राप्ति स्थल को देख लेते हैं। देखिए, तांबा खेतड़ी राजस्थान एवं बलूचिस्तान से प्राप्त हुआ है। लाजवर्त बदख्शां जो अफगानिस्तान में है। फिरोजा और टिन ईरान से। देखिए, लाजवर्त और फिरोजा टिन बहुत महत्वपूर्ण है तो याद रखिएगा। चांदी राजस्थान की जावर एवं अजमेर खानों से, अफगानिस्तान एवं ईरान से। सीसा अफगानिस्तान, शिलाजीत हिमालय, गोमेद गुजरात। वैदिक काल की तरफ आते हैं। आर्य संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ श्रेष्ठ या कुलीन होता है। ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा सामवेद को वेद त्रयी कहा जाता है। याद रखिएगा, अथर्ववेद इसमें नहीं है, तो ऐसे याद कर लीजिएगा, अथर्ववेद अलग है, ठीक है। तो ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद ये हैं और अथर्ववेद अलग है, तो ये तीनों को मिलकर वेद त्रयी होती है। सर्वप्रथम वर्ण शब्द का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। प्रारंभ में हम तीन वर्णों का उल्लेख पाते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य। ऋग्वेद के दसवें मंडल के पुरुष सूक्त में सर्वप्रथम शूद्र शब्द मिलता है। ऋग्वेद में चारों वर्णों की उत्पत्ति एक विराट पुरुष के अंगों से बताई गई है। ऋग्वेद में ईश्वर महिमा यानी देवताओं की स्तुति, यजुर्वेद में कर्मकांड जिसे बलिदान विधि एवं सामवेद में संगीत का विस्तृत उल्लेख है। ऋग्वेद में कुल 1028 सूक्त हैं और 10 मंडल हैं। अथर्ववेद में तंत्र मंत्र वशीकरण के संदर्भ में साक्ष्य मिले हैं। उपनिषद दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं। उपनिषद का अर्थ शिष्य द्वारा ज्ञान प्राप्ति हेतु गुरु, गुरु के समीप बैठना है। सिंधु नदी का ऋग्वैदिक काल में महत्वपूर्ण स्थान है। इसका उल्लेख ऋग्वेद में सर्वाधिक बार हुआ है। वरुण देवता को ऋग्वेद में नैतिक देव, नैतिक व्यवस्था का प्रधान माना जाता है।
बृहस्पति देवता को वैदिक देवताओं का पुरोहित माना जाता है। बाल गंगाधर तिलक ने आर्यों को आदि देश का आदि देश उत्तरी ध्रुव माना है, यानी उत्पत्ति आर्यों की जो है कहाँ से वे आते हैं वह उत्तरी ध्रुव है, या बाल गंगाधर तिलक ने कहा है। वैदिक काल में यज्ञ की प्रधानता थी। दशराज्ञ युद्ध, दस राजाओं का युद्ध जिसे कहते हैं, वो पुरुषणी नदी, आधुनिक रावी नदी को ही पहले पुरुषणी कहा जाता था, उसके तट पर लड़ा गया था। ऋग्वेद में उल्लिखित यव शब्द का तादात्म्य जव से स्थापित किया जा सकता है। वैदिक काल में सभा एवं समिति नामक दो संस्थाएँ राजा की निरंकुशता पर नियंत्रण रखती थीं। सभा कुलीन या वृद्ध मनुष्यों की संस्था थी, समिति सर्वसाधारण की सभा थी। ये प्रश्न बहुत आता है, तो सभा पूछे तो कुलीन या फिर वृद्ध मनुष्यों की संस्था थी और समिति सर्वसाधारण की थी। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। ऋग्वेद में इंद्र का वर्णन सर्वाधिक प्रतापी देवता के रूप में किया जाता है, जिसे लगभग ढाई सौ सूक्त समर्पित हैं। यानी ऋग्वेद में अकेले एक हज़ार अट्ठाईस जो सूक्त हैं उसमें से ढाई सौ अकेले इंद्र को समर्पित हैं और इंद्र को सर्वाधिक प्रतापी देवता के रूप में बताया गया है। वैदिक काल में जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाले अध्यापक उपाध्याय कहलाता था। प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन पशुपालन एवं बाद में कृषि था। बौद्ध धर्म की ओर आते हैं। गौतम बुद्ध का जन्म कपिलवस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। उनके पिता शुद्धोधन शाक्य गण के प्रधान थे तथा माता माया देवी कोलीय गणराज्य कोलीय वंश की कन्या थी। गौतम बुद्ध के गृह त्याग के ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण की संज्ञा दी गई है। कुशीनारा में 80 वर्ष की अवस्था में उन्होंने शरीर त्याग किया। बौद्ध ग्रंथों में इसे महापरिनिर्वाण कहा जाता है। महाभिनिष्क्रमण के बाद ज्ञान की खोज में महात्मा बुद्ध आलार कलाम के आश्रम में पहुँचे तथा उनसे दीक्षा ली। छह वर्षों की कठिन तपस्या के पश्चात 35 वर्ष की अवस्था में वैशाख पूर्णिमा की रात्रि को पीपल वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। ज्ञान प्राप्ति के बाद वह बुद्ध कहलाए। बुद्ध के प्रथम उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। प्रथम बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध परिषद बुद्ध की मृत्यु के तत्काल बाद चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में हुई थी। इस समय मगध का शासक अजातशत्रु था। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन वैशाली में किया गया था। तृतीय बौद्ध संगीति पाटलिपुत्र में हुई थी और चौथी कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। पवित्र बौद्ध स्थल बोध गया, जहाँ गौतम बुद्ध को सर्वप्रथम ज्ञान प्राप्त हुआ था, निरंजना नदी के तट पर स्थित है। महात्मा बुद्ध कर्म सिद्धांत में विश्वास करते थे। बौद्ध संघ में सर्वप्रथम शामिल होने वाली स्त्री प्रजापति गौतमी थी। भरहुत एवं सांची के स्तूप की स्थापना मूलतः मौर्य शासक अशोक के शासनकाल में हुई है। भरहुत और सांची दोनों अशोक के शासनकाल में स्थापित हुए हैं। गौतम बुद्ध को एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है। हीनयान में बुद्ध को एक महापुरुष माना जाता है, जबकि महायान में उन्हें देवता माना जाता है।
विक्रमशिला महावि, महाविहार की स्थापना पाल नरेश धर्मपाल ने की थी। नालंदा महाविहार, नालंदा विश्वविद्यालय का संस्थापक गुप्त शासक कुमार गुप्त को माना जाता है। तो विक्रमशिला पूछे तो आपको धर्मपाल जो पाल नरेश थे और नालंदा के बारे में पूछे तो कुमार गुप्त याद रहना चाहिए। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु वैशाली में बिताई थी। जैन धर्म की ओर आते हैं। जैन धर्म के मूल संस्थापक या प्रवर्तक प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव या आदिनाथ माने जाते हैं। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर थे। पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे। महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम या कुंडलपुर में वैशाली के निकट पाँच सौ निन्यानवे ईसा पूर्व में हुआ था। इनकी माता त्रिशला वैशाली के लिच्छवी गणराज्य के प्रमुख चेटक की बहन थी तथा पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रिक क्षत्रियों के संघ के प्रधान थे। बहत्तर वर्ष की अवस्था में राजगृह राजगीर जिसे कहते हैं के समीप स्थित पावापुरी नामक स्थान पर इन्होंने शरीर त्याग दिया। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कैवल्य शब्द का प्रयोग किया जाता है। महावीर स्वामी को बारह वर्षों की कठोर तपस्या तथा साधना के पश्चात जिरम्भी ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैवल्य यानी पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो वृक्ष भी इम्पोर्टेंट, नदी भी इम्पोर्टेंट है और गाँव भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है, जिरम्भी ग्राम, ऋजुपालिका नदी और साल वृक्ष के नीचे। तत्पश्चात वह केवलिन कहलाए। जैन धर्म में मोक्ष के लिए तीन साधन आवश्यक बताए गए हैं, सम्यक दर्शन, सम्यक सम्यक चरित्र एवं सम्यक ज्ञान। इन तीनों को जैन धर्म में त्रिरत्न कहा गया है। याद रखिएगा, दर्शन, चरित्र और ज्ञान, इन तीनों को त्रिरत्न कहा गया है। जैन धर्म में पंच पंच महाव्रत, अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य, अस्तेय एवं अपरिग्रह की व्यवस्था की गई है। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पाटलिपुत्र में प्रथम जैन संगीति का आयोजन हुआ था। अशोक तथा उसके पौत्र दशरथ के समय बराबर तथा नागार्जुनी पहाड़ियों को काट कर आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों के लिए आवास बनाए गए थे। शैव और भागवत धर्म की तरफ आते हैं। प्राचीन काल में अर्धनारीश्वर के रूप में भी शिव की कल्पना की गई, जो पुरुष एवं प्रकृति अथवा देव और उसकी शक्ति के योग को दर्शाता है। शिव और पार्वती की संयुक्त मूर्तियाँ गुप्त युग और परवर्ती युग में विशेष रूप से बनाई गईं। पुराणों के अनुसार पाशुपत संप्रदाय की स्थापना लकुलीश नामक ब्रह्मचारी ने की थी। लकुलीश को शिव का अवतार मानते हैं। कापालिक शैव धर्म का दूसरा प्रमुख संप्रदाय है। इसके उपासक भैरव को शिव का अवतार मानकर उपासना करते हैं। श्रीशैल नामक स्थान इनका प्रमुख केंद्र था। दक्षिण भारत में भगवान विष्णु की उपासना करने वाले विष्णु भक्त अलवार और शिव की उपासना करने वाले भक्त नयनार कहलाएँ। अधिकांश गुप्त शासक परम भागवत की उपाधि धारण करते थे। अधिकांश गुप्त शासक परम भागवत की उपाधि धारण करते थे। परंपरा अनुसार भागवत धर्म के प्रवर्तक वृष्णिवंशी कृष्ण थे, जिन्हें वासुदेव का पुत्र होने के कारण वासुदेव कृष्ण भी कहा जाता है। छांदोग्य उपनिषद में उन्हें देवकी पुत्र कहा गया है तथा घोर अंगिरस का शिष्य बताया गया है।
कृष्ण के भाई बलराम को हलधर के नाम से भी जाना जाता है। भागवत धर्म के संबंध में प्रथम उपलब्ध प्रस्तर स्मारक जो है वो विदिशा बेसनगर का गरुड़ स्तंभ है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व की तरफ़ आते हैं और राजनीतिक दशा को देखते हैं। बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में छठी शताब्दी ईसा पूर्व के सोलह महाजनपदों की सूचना मिलती है, जो इस प्रकार हैं। अंग, मगध, काशी, कोसल, वज्जी, मल्ल, चेदी, वत्स, कुरु, पांचाल, मत्स्य, शूरसेन, असमक, अवंती, गांधार और कंबोज। जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में भी सोलह महाजनपदों की सूची मिलती है। भारत के प्राचीनतम प्राप्त सिक्के आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के थे, जो चांदी के बने होते थे। प्रसेनजित कौशल का एवं अजात शत्रु मगध का शासक था। मत्स्य महाजनपद राजस्थान प्रांत के जयपुर क्षेत्र में बसा था। इसकी राजधानी विराटनगर थी। गंगा एवं सोन नदी के संगम पर स्थित पाटली ग्राम में अजातशत्रु द्वारा दुर्ग का निर्माण कराया गया। बाद में उसके पुत्र उदयन ने पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनाया। उदयन ने मगध साम्राज्य की राजधानी राजगृह से पाटलिपुत्र स्थानांतरित की। मौर्यों के समय पाटलिपुत्र बौद्धों का एक बड़ा केंद्र बन गया था। उदयन वासवदत्ता की दंतकथा उज्जैन से संबंधित है। मगध साम्राज्य की महत्ता का वास्तविक संस्थापक बिंबिसार पाँच सौ चौवालीस से चार सौ बयानबे ईसा पूर्व था। गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक बिंबिसार के दरबार से ही संबंधित है। बिंबिसार ने अपने राज्य वैद्य जीवक को अवंती नरेश चंड प्रद्योत के राज्य में चिकित्सा सेवा के लिए भेजा था। बुद्ध काल में गंगा घाटी के कई गणराज्यों के अस्तित्व के प्रमाण मिलते हैं, जो इस प्रकार हैं। कपिलवस्तु के शाक्य, सुमसुमारगिरी के भग, अलक अलक के बुली, केशुपुत्र के कालाम, रामगाम के कोली, कुशीनारा के मल्ल, पावा के मल्ल, पिपलीवन के मोरी, वैशाली के लिच्छवी और मिथिला के विदेह। उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र थी तथा दक्षिणी पांचाली की राजधानी काम्पिल्य थी। आधुनिक बुंदेलखंड के पूर्वी तथा उसके समीपवर्ती भागों में चेदी महाजनपद स्थित था। इसकी राजधानी सोथीवती थी। मगध में नंदवंश की स्थापना शिशुनाग वंश का अंत करके की गई थी, यानी नंदवंश की स्थापना जो है वो शिशुनाग वंश का अंत करके हुई थी। तो स्पष्ट हो गया कि शिशुनाग वंश के बाद ही नंदवंश आया होगा। चंद्रगुप्त मौर्य के चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य के सहयोग से धनानंद की हत्या कर नंदवंश का भी अंत कर दिया। यूनानी आक्रमण देखते हैं। हखामनी साम्राज्य को ध्वस्त करने के पश्चात 326 ईसा पूर्व के बसंत के अंत में एक विशाल सेना के साथ सिकंदर भारत विजय अभियान के लिए चला। लगभग दो वर्ष के अभियान के पश्चात 325 ईसा पूर्व के सितंबर माह में वापस पाटल से यूनान को प्रस्थान किया। सिकंदर ने झेलम नदी के तट पर पुरु को पराजित किया, परंतु उसकी वीरता से प्रभावित होकर उसे अपना मित्र बना लिया तथा उसे अपना राज्य और कुछ नए इलाके प्रदान किए। सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर नंदवंश का शासन था। मौर्य साम्राज्य को देखते हैं।
मौर्य राजवंश 321 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक था। मौर्य राजवंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त को वृषल तथा कुलहीन कहा गया है। मुद्रा राक्षस में, जिसे विशाखदत्त ने लिखा है, मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त को वृषल तथा कुलहीन कहा गया है। जस्टिन ने सैंड्रोकोटस चंद्रगुप्त मौर्य के लिए और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है। तो सैंड्रोकोटस शब्द चंद्रगुप्त मौर्य के लिए आया है और सिकंदर और चंद्रगुप्त मौर्य की भेंट का उल्लेख जस्टिन ने किया है। कौटिल्य द्वारा मौर्य काल में रचित अर्थशास्त्र शासन के सिद्धांतों की पुस्तक है। इसमें राज्य के सप्तांग सिद्धांत, राजा, अमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, दंड एवं मित्र की व्याख्या की गई है। अर्थशास्त्र राजनीति शास्त्र का एक अद्वितीय ग्रंथ है। तो कई बार प्रश्न आ जाता है बहुत बेसिक सा कि अर्थशास्त्र किससे संबंधित है, तो इकोनॉमिक्स भी ऑप्शन दिया रहता है। तो चाणक्य का अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स से नहीं बल्कि राजनीति शास्त्र से मुख्यतः संबंधित है। जैन एवं तमिल साक्ष्य भी चंद्रगुप्त मौर्य को चंद्रगुप्त मौर्य के दक्षिण विजय की पुष्टि करते हैं। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से चंद्रगुप्त मौर्य के प्रांतीय राज्यपाल पुष्यगुप्त द्वारा सिंचाई के बांध के निर्माण का उल्लेख मिलता है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर सिकंदर के साम्राज्य के पूर्वी भाग के शासक सेल्यूकस की आक्रमणकारी सेना को 305 ईस्वी में परास्त किया था। अशोक ने अपनी प्रजा के विशाल समूह को ध्यान में रखकर ही धम्म का प्रतिपादन किया था। अशोक के अभिलेखों में सर्वत्र उसे देवनाम प्रिय, देवनाम प्रियदर्शी कहा गया है, जिसका अर्थ देवताओं का प्रिय या देखने में सुंदर। पुराणों में उसे अशोकवर्धन कहा गया है। सिंहली अनुश्रुतियों, दीपवंश तथा महावंश के अनुसार अशोक के राज्यकाल में पाटलिपुत्र में बौद्ध धर्म की तृतीय संगीति हुई थी। अशोक के अभिलेख में रज्जुक नामक अधिकारी का उल्लेख भी मिलता है। रज्जुकों की स्थिति आधुनिक जिलाधिकारी जैसी थी, जिसे राजस्व तथा न्याय दोनों का दोनों क्षेत्रों में अधिकार प्राप्त थे। तो रज्जुक को आप डीएम कह सकते हैं और उसे राजस्व तथा न्याय दोनों क्षेत्रों में अधिकार प्राप्त थे। मौर्य काल में व्यापारिक काफिलों कारवां को सार्थवाह की संज्ञा दी गई थी। तो सार्थवाह से आशय है व्यापारिक काफिले या व्यापारिक कारवां से। सारनाथ स्तंभ का निर्माण मूलतः अशोक ने कराया था। मौर्ययुगीन सभी स्तंभ चुनार के बलुआ पत्थरों से निर्मित हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। अशोक के अधिकांश अभिलेख प्राकृत भाषा एवं ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। केवल दो अभिलेख शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा की लिपि ब्राह्मी न होकर खरोष्टी है। तो कौन से दो ग्रंथ हैं, कौन से दो अभिलेख हैं जिनकी लिपि खरोष्टी है? मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी, इन दोनों की लिपि खरोष्टी है और बाकी सबकी ब्राह्मी लिपि है। शरे कुना या शरे कुना अभिलेख द्विभाषी ग्रीक और आरमाइक में है।
प्राचीन भारत में खरोष्ठी लिपि दाएँ से बाएँ लिखी जाती थी। अशोक के तेरहवें शिलालेख से कलिंग युद्ध के संबंध में स्पष्ट साक्ष्य मिलते हैं। यह घटना अशोक के शासनकाल के आठवें वर्ष बाद अर्थात दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में घटित हुई। अशोक के वृहद शिलालेख बारह में सभी संप्रदायों के सार की वृद्धि होने की कामना की गई है। अशोक के प्रथम शिलालेख में पशु बलि का निषेध किया गया है या पशु बलि के निषेध का वर्णन अशोक के प्रथम शिलालेख में है। धार्मिक आधार पर भूमिदान का प्रथम साक्ष्य मौर्योत्तर युगीन राजवंश सातवाहन के समय के एक अभिलेख से प्राप्त होता है। मेगस्थनीज की इंडिका में पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन का वर्णन मिलता है। इसके अनुसार पाटलिपुत्र नगर का प्रशासन तीस सदस्यों की विभिन्न समितियों द्वारा होता था। संख्या महत्वपूर्ण है, तीस सदस्यों की विभिन्न समितियों द्वारा पाटलिपुत्र का नगर का प्रशासन होता था। ऐसी बात मेगस्थनीज की इंडिका में लिखी है। कुल छह समितियाँ थीं और प्रत्येक समिति में पाँच सदस्य होते थे। मेगस्थनीज ने तत्कालीन भारतीय समाज को सात श्रेणियों में विभाजित किया है। मौर्य काल में सीता अध्यक्ष कृषि भूमि का अध्यक्ष होता था, वह भूमि कर वसूलने का कार्य करता था, जबकि अग्रोनोमोई ज़िले के अधिकारियों को कहा जाता था। शुल्काध्यक्ष विभिन्न प्रकार के व्यवसाय एवं व्यापार कल कर वसूलता था तथा आकराध्यक्ष खानों का नियंत्रण करता था। तो आकराध्यक्ष खान से संबंधित है, शुल्काध्यक्ष कर वसूलने से संबंधित है, अग्रोनोमोई ज़िले के दंडाधि ज़िले के अधिकारी के रूप में है और सीता अध्यक्ष कृषि भूमि का अध्यक्ष होता था। तो ये पद इंपॉर्टेंट है। मौर्य मंत्री परिषद में राजस्व एकत्र करने का कार्य समाहर्ता के द्वारा किया जाता था। तक्षशिला मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। भारत आए यात्रियों का कालक्रम देख लेते हैं। मेगस्थनीज, फाह्यान, हेनसांग और इत्सिंग। मौर्योत्तर काल उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन इंडो ग्रीक यानी हिंद यवन राजाओं ने करवाया था, जबकि इन्हें नियमित एवं पूर्ण रूपेण रूप से प्रचलित करवाने का श्रेय कुषाण शासकों को जाता है। कुषाण शासकों में विम कडफिसेस ने सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए थे। वर्तमान में तिथि एवं वर्ष के लिए ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रयोग किया जाता है, जो विश्वव्यापी है। चैत्र भारतीय राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम माह होता है। भारत में राष्ट्रीय कैलेंडर के रूप में शक संवत अठहत्तर ईस्वी को अपनाया गया। सौंदरानंद बुद्ध चरितम तथा सारिपुत्र प्रकरण अश्वघोष की रचनाएँ हैं। अश्वघोष की रचनाएँ हैं सौंदरानंद बुद्ध चरितम, सारिपुत्र प्रकरण अश्वघोष की रचनाएँ हैं। पतंजलि ने पाणिनि की अष्टाध्यायी पर महाभाष्य की रचना की। कुषाण शासक कनिष्क के काल में कला क्षेत्र में दो स्वतंत्र शैलियों का विकास हुआ, गांधार शैली और मथुरा शैली। शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूति अपने अमात्य वासुदेव के षड्यंत्रों द्वारा मारा मारा गया था। वासुदेव ने कण्व वंश कण्व वंश या कण्वायन वंश की नींव डाली थी।
वायु पुराण के अनुसार अंतिम कण्व शासक सुशर्मा अपने आंध्र जातीय भृत्य सिमुक सिंधुक द्वारा मार डाला गया। सातवाहन वंश का संस्थापक सिमुक था। मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य सातवाहनों का ही था। सातवाहनों की वास्तविक राजधानी प्रतिष्ठान या पैठन में अवस्थित थी। सातवाहन वंश का प्रथम प्रतापी शासक शातकर्णी प्रथम था। सातवाहन वंश का सबसे प्रतापी शासक गौतमी पुत्र शातकर्णी था। कलिंग का चेदिवंशीय शासक खारवेल प्राचीन भारतीय इतिहास के महानतम सम्राटों में से एक था। इसकी उपलब्धियों की जानकारी का एकमात्र स्रोत हाथी गुम्फा अभिलेख है। गुप्त एवं गुप्तोत्तर युग में आते हैं। गुप्त वंश की स्थापना लगभग दो सौ पचहत्तर ईस्वी में महाराज श्रीगुप्त द्वारा की गई थी। गुप्त वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक चंद्रगुप्त प्रथम था। इसने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। इतिहासकार विंसेंट स्मिथ ने समुद्रगुप्त की वीरता एवं विजयों पर मुग्ध होकर उसे भारत का नेपोलियन कहा था। तो भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता था और कहा किसने था? तो विंसेंट स्मिथ ने कहा था। इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख तीन सौ पैंतीस, तीन सौ पचहत्तर ईस्वी के काल का है। इसके बारे में यानी कि समुद्रगुप्त के बारे में सूचना प्रदान करता है। तो इलाहाबाद का जो अभिलेख है वो समुद्रगुप्त के संबंध में है, प्रयाग प्रशस्ति, और भारत का नेपोलियन भी इसे कहते हैं, और विंसेंट स्मिथ ने इन्हें कहा था। इन स्तंभों पर समुद्रगुप्त के संधि विग्रहिक हरिषेण ने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया है, जिसे प्रयाग प्रशस्ति कहा गया है। अशोक द्वारा निर्मित यह स्तंभ मूलतः कौशाम्बी में स्थित था, जिसे अकबर ने इलाहाबाद में स्थापित करवाया था। इस स्तंभ पर जहांगीर तथा बीरबल का भी उल्लेख है। गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का एक अन्य नाम देवगुप्त मिलता है। हूणों का पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के शासनकाल में हुआ था तथा स्कंदगुप्त के हाथों वे बुरी तरह परास्त हुए थे। धन्वंतरी चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में से एक थे। ये आयुर्वेद शास्त्र के प्रकांड पंडित थे। भास्कराचार्य प्रख्यात खगोलज्ञ एवं गणितज्ञ थे। इन्होंने सिद्धांत शिरोमणि तथा लीलावती नामक ग्रंथों की रचना की। तो सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती की रचना भास्कराचार्य ने की थी। ये खगोलज्ञ भी थे और गणितज्ञ भी थे, यानी कि मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमी दोनों में इनकी पकड़ थी, दोनों के ही ये विद्वान थे। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में महाकवि कालिदास, धन्वंतरी, वराह मिहिर, अमर सिंह, शंकु, क्षपणक, वररुचि, वेताल भट्ट एवं घटकर्पर थे। गुप्त काल में स्वर्ण मुद्रा को दिनार कहा जाता है। चीनी यात्री फाहियान के अनुसार लोग दैनिक क्रय विक्रय में कौड़ियों का प्रयोग करते थे। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य एरण से प्राप्त हुआ है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति की स्त्री के सती होने का उल्लेख है। गुप्त संवत का प्रवर्तक चंद्रगुप्त प्रथम था।
गुप्त काल में कला एवं साहित्य में हुई प्रगति के आधार पर इस काल को प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। विशाख दत्त के नाटक मुद्रा राक्षस से चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में प्रकाश पड़ता है। शूद्रकृत मृच्छकटिकम नामक रचना से गुप्तकालीन शासन व्यवस्था एवं नगर जीवन के विषय में रोचक जानकारी मिलती है। भारतीय दर्शन में चार्वाक दर्शन जड़वादी या भौतिकवादी विचारधारा का पोषक है। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना सात सौ छत्तीस ईस्वी में दंतदुर्ग ने की थी। उसने मान्यखेत को अपनी राजधानी बनाया। मौखरी वंश के शासकों ने अपनी राजधानी कन्नौज को बनाया। हर्ष के समय की विस्तृत सूचना इसके दरबारी कवि बाणभट्ट की कृति हर्षचरित से प्राप्त होती है। इससे जुड़ी कुछ सूचनाएँ कल्हण की राजतरंगिणी से भी मिलती हैं। चीनी स्रोतों से पता चलता है कि हर्ष एवं राजश्री दोनों एक साथ कन्नौज के राज सिंहासन पर बैठे थे। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित की थी। नर्मदा नदी के तट पर पुलकेशिन द्वितीय ने हर्ष को पराजित किया। पुलकेशिन द्वितीय की ऐहोल प्रशस्ति एवं हेनसांग का विवरण इस युद्ध के साक्ष्य हैं। प्राचीन कालीन चीनी लेखों ने भारत का उल्लेख यिन तु तथा थियान तु नाम से किया है। तो यिनतु और थियान तु नाम भारत के लिए आए हुए हैं। इसका प्रयोग चीनी लेखकों ने भारत के संदर्भ में किया है। विक्रमशिला के प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के पाल वंशीय शासक धर्मपाल ने सात सौ सत्रह आठ सौ दस ईस्वी द्वारा की गई थी। वाकाटक शासक प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया। वाकाटक वंश के प्रवरसेन द्वितीय ने सेतुबंध नामक ग्रंथ की रचना की। आठवीं सदी की तीन बड़ी शक्तियाँ पाल, गुर्जर प्रतिहार तथा राष्ट्रकूटों के बीच त्रिकोणीय संघर्ष प्राप्त हुआ प्रारंभ हुआ, जिसमें गुर्जर प्रतिहारों को सफलता मिली। शंकराचार्य को शंकर, श्री शंकराचार्य आदि नामों से भी जाना जाता है। इनके द्वारा स्थापित चार मठ हैं, श्रृंगेरी जो कर्नाटक में दक्षिण में, द्वारका गुजरात यानी पश्चिम में, पुरी उड़ीसा में तथा ज्योतिर्मठ जोशी मठ जिसे कहते हैं वो उत्तराखंड में है। पुलकेशिन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में संस्कृत के महान कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख है। प्राचीन भारत में स्थापत्य कला, मध्य प्रदेश के छतरपुर ज़िले में स्थित खजुराहो में चंदेल राजाओं द्वारा निर्मित मंदिर आज भी चंदेल स्थापत्य की उत्कृष्टता का बखान कर रहे हैं। खजुराहो के मंदिरों की निर्माण शैली नागर है। दशावतार मंदिर देवगढ़ ललितपुर में स्थित है तथा यह मंदिर गुप्तकालीन है। माउंट आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर संगमरमर के बने हैं, जिनका निर्माण गुजरात के चालुक्य सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम के सामंत विमल शाह ने करवाया था। एलिफेंटा के प्रसिद्ध गुफाओं का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों द्वारा कराया गया था। एलोरा का कैलाश मंदिर शैलकृत स्थापत्य का उत्कृष्ट उदाहरण है। द्रविड़ शैली के इस विश्व प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था।
पश्चिमी भारत में प्राचीनतम शैलकृत गुफाएँ एलोरा और अजंता हैं। अजंता की गुफा संख्या 16 में उत्कीर्ण मरणासन राजकुमारी का चित्र प्रशंसनीय है। कोणार्क के विशाल सूर्य मंदिर का निर्माण नरसिंह देव वर्मन प्रथम ने बनवाया था। कोणार्क के सूर्य मंदिर को ब्लैक पैगोडा या काला पैगोडा भी कहा जाता है। लिंगराज मंदिर उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित है। बोरोबुदुर का प्रख्यात स्तूप इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण पल्लव शासक नरसिंहवर्मन प्रथम द्वारा करवाया गया था। इन मंदिरों में द्रौपदी रथ सबसे छोटा है। नागर, द्रविड़ तथा वेसर भारतीय मंदिर वास्तुकला की तीन प्रमुख शैलियाँ हैं। द्रविड़ शैली का प्रसार दक्षिण भारत, विशेषकर कृष्णा नदी एवं कुमारी अंतरीप के मध्य में था। बेसर शैली का विकास नागर एवं दक्षिण शैलियों के मिश्रण से हुआ है। दक्षिण भारत की तरफ आते हैं। संगम का तात्पर्य कवियों की गोष्ठी से है। दक्षिण भारत के आर्यीकरण का श्रेय महर्षि अगस्त्य को जाता है। तोलकप्पियम द्वितीय संगम का प्राचीनतम ग्रंथ है। इसके प्रणयनकर्ता तोलकप्पियर थे। शिल्पाधिकारम का लेखक इलेंगो अडिगल था। तो शिल्पाधिकारम को किसने लिखा था? तो लिखा था इलेंगो अडिगल ने। तिरुक्कुरल तमिल भाषा में रचित काव्य रचना है। तोलकप्पियम तमिल भाषा के व्याकरण की पुस्तक है। याद रखिएगा, तोलकप्पियम तमिल भाषा के व्याकरण की पुस्तक है और द्वितीय संगम का प्राचीनतम ग्रंथ है। और तोलकप्पियम को लिखा था या प्रणयन करता है तोलकप्पियर। तिरुक्कुरल हमने पढ़ लिया, तमिल भाषा में रचित काव्य रचना है। कुरल तमिल तमिल साहित्य की बाइबिल तथा लघुवेद माना जाता है। कुरल को तमिल साहित्य में बाइबिल का दर्जा प्राप्त है तथा इसे लघुवेद भी कहा जाता है। पुलकेशिन द्वितीय वातापी के चालुक्य वंश के शासकों में सर्वाधिक योग्य तथा शक्तिशाली था। वातापी के चालुक्य राजवंश का वास्तविक संस्थापक पुलकेशिन प्रथम था। भारतीय काली मिर्च यूनानियों एवं रोमवासियों को बहुत प्रिय थी, इसलिए प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में इसे यवन प्रिय कहा गया है। क्योंकि ये यवनों को बहुत पसंद थी, इसलिए इसे यवन प्रिय कहा गया है काली मिर्च को। पांड्य राज्य को अलाउद्दीन खिलजी के सेनानायक मलिक काफूर ने अपनी दक्षिण विजय के दौरान पराजित किया था। इसका स्पष्ट विवरण अमीर खुसरो की प्रसिद्ध कृति खजाइन उल फतूह में प्राप्त होता है। संगम युग में उरैयूर सूती वस्त्रों का प्रमुख केंद्र था। इसका विवरण Periplus of the Erythraean Sea में मिलता है। कदम्ब राजाओं की राजधानी वनवासी थी। इस राजवंश की स्थापना मयूर शर्मन ने की थी। साहित्य और साहित्यकार को देखते हैं। यूनानी लेखक हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है। व्याकरणाचार्य पाणिनि नंद शासक महापद्मनंद के मित्र थे। अष्टाध्यायी उनकी प्रसिद्ध कृति है।
वराह मिहिर गुप्त युगीन खगोल शास्त्री थे। बृहद जातक, पंच सिद्धांतिका, बृहद संहिता आदि इनके प्रमुख ग्रंथ हैं। तो वराह मिहिर को खगोल शास्त्री आप कहेंगे, गुप्त युगीन खगोल शास्त्री थे। इनके तीन महत्वपूर्ण ग्रंथ कौन से हैं? तो बृहद जातक, पंच सिद्धांतिका और बृहद संहिता। पाली भाषा में बौद्ध भिक्षु नागसेन द्वारा लिखित मिलिंद पन्नों में नागसेन एवं हिंद यवन शासक मिनेंडर के बीच वार्तालाप का वर्णन है। कश्मीर के हिंदू राज्य का इतिहास हमें कल्हड़ की राजतरंगिणी से प्राप्त होता है। इस ग्रंथ की रचना कल्हड़ ने राजा जय सिंह के शासनकाल में की।